हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं Railway NTPC और डी ग्रुप के कंप्लीट मैथमेटिक्स के सिलेबस की। उसी सीरीज में हमारा चैप्टर चल रहा था रेखाएँ एवं कोण, Lines and Angles. उसका पार्ट फर्स्ट हम कल कंप्लीट कर चुके हैं। आज बात कर रहे हैं पार्ट नंबर सेकंड के बारे में। और जैसा कि आपको पता है, ये चैप्टर जो है ज्यामिति ज्योमेट्री का है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। पार्ट फर्स्ट में थोड़ा बहुत बेसिक देखा हमने और दस क्वेश्चन देखे थे। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन से। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, देखिएगा। डायग्राम दे रखा है आपको, इसमें पी क्यू और बी सी जो है दोनों ही आपस में क्या है, समानांतर है, पैरेलल है। तो पी क्यू ये रहा पी क्यू आपके सामने और बी सी ये रहा बी सी आपके सामने, दोनों ही पैरेलल है। पी ए बी जो है वो साठ डिग्री दे रखा है, तो पी ये रहा ए और बी, इसका मतलब इसकी वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है कितनी, साठ डिग्री, कोई दिक्कत नहीं। ए सी डी आपको दे रखा है एक सौ दस डिग्री। ए ये रहा, सी की बात करें तो सी ये रहा और डी की बात करें ये तो ये दे रखा है एक सौ दस डिग्री, यहां भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको पूछ रहा है वाई का मान क्या होगा। वाई का मान मतलब ये वैल्यू आपको निकालनी है, निकाल सकते हैं आसानी से। कैसे, देखिएगा। सबसे पहले बात कर ले, ये PQ और ये BC जो है पैरेलल है, तो मैं देख सकता हूं एक Z बनता हुआ दिख रहा है, ये Z आकृति दिख रही है आपको, तो इसका मतलब ये जो x है वो कितना होगा, साठ डिग्री होगा। तो x का मान तो आ गया आपके कितना, साठ डिग्री। क्यों? क्योंकि दोनों ही एकांतर कोण हो गए, ऑल्टरनेट Angles हो चुके हैं, इस वजह से। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब x का मान आ गया तो हमारा आंसर भी आ चुका है। वैसे तो हम देखें तो, तो देखिएगा ये आ गया आपके पास कितना, साठ। इसकी अगर मैं बात करूं ये कितना होगा, तो ये एक लाइन दिख रही है आपको पूरी B से D तक, उस पर एक बिंदु है, एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल जो होता है वो कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो दो कोण बन रहे हैं, एक तो कोण बन रहा है ये थीटा और एक बन रहा है एक सौ दस, तो दोनों का टोटल कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो एक का मान एक सौ दस है तो दूसरे का मान कितना होगा, सत्तर डिग्री, तो थीटा का मान आ गया कितना, सेवेंटी डिग्री। लेकिन हमें तो ये y निकालना था, तो y निकल चुका है। क्यों? क्योंकि आपके सामने ये आ चुका है क्या, एक ट्रायंगल, एक त्रिभुज आ चुका है जिसके तीनों कोणों का योगफल होता है आपके कितना, एक सौ अस्सी डिग्री। तो दो कोण तो पता चल गए x और थीटा, ये रहा आपके सामने। तो y क्या होगा?
180 में से इन दोनों का टोटल हम क्या कर देंगे, माइनस, क्योंकि तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री होगा, त्रिभुज है इसलिए। तो दो कोण पता चल चुके हैं तो तीसरा भी निकल गया, तो इनको ऐड कर लेते हैं, तो ये हो गया कितना, 130 डिग्री। तो 180 माइनस 130 आंसर आ गया 50 डिग्री, जो कि ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। तो जैसा कि मैंने कहा, जो चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन की है पार्ट फर्स्ट में, अगर वो सारा बेसिक आपको अच्छे से पता है तो आप क्वेश्चंस को बिना पेन चलाए जो डायग्राम आपको दे रखा है क्वेश्चन में, वहीं पर आप चेंजेस करके आप इसका आंसर ला सकते हो, ठीक है, मतलब सारा सॉल्व यहीं कर सकते हो। तो फाइनली आंसर आ गया इसका 50 डिग्री। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 12, देखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 12 आपको कह रहा है, डायग्राम दे रखा है आपको, तो क्वेश्चन नंबर 12 आपको कह रहा है कि जो डायग्राम आपको दे रखा है चित्र में ए बी और सी डी जो है वो ए बी और सी डी आपस में समानांतर है। तो ए बी और सी डी आपस में समानांतर है, पैरेलल है। चलिए ठीक है, दिख भी रहा है ए बी का और सी डी का। तो ये है आपकी ए बी और ये है आपकी सी डी, दोनों एक दूसरे के पैरेलल है। तो आपको सीधा बोल दिया x का मान निकालिए, बाकी जो वैल्यूज है जैसे कि ये 70 डिग्री है गिवन है और ये 20 डिग्री है ये भी दे रखा है, तो आसानी से निकल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। हम देख सकते हैं ए बी और सी डी जो है वो दोनों आपस में समानांतर है, पैरेलल है, तो उनकी तिर्यक छेदी रेखा जो है, ट्रांसवर्सल लाइन जो है वो हो गई ये बी एफ, ठीक है। तो हमें पता है जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटती है तो एक ही तरफ बनने वाले कोण जो होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं, क्योंकि वो कोण होते हैं संगत कोण, करस्पॉन्डिंग Angles. तो उसी वजह से ये जो एंगल है, ये एंगल कितना होगा, ये एंगल होगा आपके 70 डिग्री का, तो ये कोण हो गया आपके 70 का, ठीक है। अब अब तो आंसर आ गया, बचा ही नहीं कुछ। अब देखिएगा हमें निकालना x का मान, तो x का मान हम बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। मैं ये देख सकता हूं कि ये एक त्रिभुज है, कौन सा, ये रहा एक त्रिभुज इस तरह से। तो त्रिभुज है, इसके दो अंतःकोण ये रहे x और क्या 20 डिग्री, तो तीसरे कोण का बाहरी कोण हमें पता है 70 डिग्री, जो कि इन दोनों अंतःकोणों के योगफल के क्या होता है, बराबर होता है। हमने देखा था पार्ट फर्स्ट में क्या कंसेप्ट था, वो अच्छे से विथ एग्जाम्पल मैंने आपको समझाया था। तो इस त्रिभुज के लिए कौन सा त्रिभुज, त्रिभुज ई डी और क्या एफ, इस त्रिभुज के दो अंतःकोण है, उसमें से एक एक्स है और दूसरा 20 डिग्री है, और तीसरे कोण अंतःकोण का इंटरनल एंगल जो है उसके लिए जो एक्सटर्नल एंगल है उसका जो बाहरी कोण है वो है 70 डिग्री। तो हमें पता है किसी भी त्रिभुज के लिए दो अंतःकोण अगर आपको पता हो तो तीसरे कोण का बाहरी कोण जो होता है, एक्सटर्नल एंगल जो होता है, वो दोनों अंतःकोणों के योगफल के बराबर होता है। तो मैं कह सकता हूं 70 degree is equals to X प्लस क्या 20 डिग्री, आपको तो x चाहिए, वो आ गया 50 डिग्री, जो कि ऑप्शन मैच कर रहा है आपका ऑप्शन नंबर पहला। आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, ये 70 है तो अंदर वाला कितना हो जाएगा 110, उसका रीजन क्योंकि C से D एक स्ट्रेट लाइन हो गई, उस पर एक बिंदु ये हो गया, एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल 180 होता है, तो ये 70 है तो ये दूसरा वाला जो अंदर वाला है ये कितना होता 110 होता, तो फिर ये 110 आ गया। फिर ये त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों को फल, ये तीनों अंतः कोणों का योगफल जो है वो कितना होता है 180 डिग्री, तो 110 और ये 20 कितना हो गया 130, तो बचा हुआ ये अपने आप ही कितना हो जाता 50 डिग्री। वैसे करेंगे तो भी यही आंसर है और इस तरीके से किया तो भी आंसर सेम है। और ये मैं आपको पार्ट फर्स्ट में ही कह चुका था क्वेश्चन स्टार्ट कराने से पहले कि आप तरीका कोई सा भी लगाएंगे आंसर सबका सेम आएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर तेरह, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह आपको दे रखा है और क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है आपको कि डायग्राम गिवन है आपको, क्या चित्र में आपको कौन कौन जो है वो आपस में समानांतर है, पैरेलल है, वो दे रखा है। पी क्यू एल एम और आर एस तीनों ही समानांतर है, पैरेलल है। तो देख लेते हैं कहां है पी क्यू, ये रहा पी से क्यू, ठीक है। फिर आपको कह रहा है एल एम, ये रहा बिल्कुल एल एम। फिर कह रहा है आर एस, तो ये रहा आपका आर एस। तो ये तीनों आपस में पैरेलल हो गए, समानांतर हो गए प्रश्न के अनुसार, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको एल आर एस जो एंगल है उसके बारे में पूछ रहा है, तो एल आर एस मतलब इसके बारे में आपको ज्ञात करना है, एक्स डिग्री का मान आपको निकालना है। चलिए निकाल लेते हैं, आसानी से निकल जाएगा, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिएगा, केवल और केवल इस डायग्राम की बात कर लेते हैं, जो ये इतना सा डायग्राम है, एम से एल, एल से इधर आर और आर से इधर एस। तो हमें पता है प्रश्न के अनुसार एल एम और आर एस दोनों समानांतर है, पैरेलल है, ठीक है। तो ये एल से आर जो है वो इन दोनों समानांतर रेखाओं की तिर्यक छेदी रेखा हो गई एल आर जो है, ठीक है, ट्रांसवर्सल लाइन है एल आर। तो हमें पता है जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यक छेदी रेखा काटती है तो अंदर की तरफ बनने वाले जो कोण होते हैं वो अंतः कोण कहलाते हैं, और अंतः कोणों का योगफल जो है वो 180 डिग्री होता है। तो उसी नियम से हमारा x का मान आ गया सीधा सीधा, अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री, तो ये बराबर हो गया 180। तो आपको तो x निकालना है तो बस निकल जाएगा। 155 डिग्री जो है 180 डिग्री में से लेस कर लेते हैं तो कितना बन जाएगा ये, ये हो गया 60 और ये कितना है 70 80, तो ये 25 डिग्री। तो आंसर आ जाएगा 25 डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर पहला। हो सकता है आप किसी और तरीके से करते तो भी आंसर आ जाता, कोई बड़ी बात नहीं है। ये मैं पहले ही कह चुका हूं, तरीके अलग हो सकते हैं लेकिन आंसर सेम होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, 14 के बारे में।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, लैंग्वेज का क्वेश्चन है, तो बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपको कह रहा है कि वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने समपूरक कोण के एक बटा पांच के बराबर है। समपूरक कोण होता है सप्लीमेंट्री एंगल, और समपूरक कोण मतलब जब दो कोणों का योगफल कितना होता है 180 डिग्री, और पूरक कोण होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, मतलब जब दो कोणों का योगफल कितना होता है 90 डिग्री। चलिए ठीक है, तो आपको ये क्या कह रहा है, वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने संपूरक कोण के एक बटा पांच के बराबर है। तो पहला कोण, दो कोण होंगे, तो पहला कोण अगर थीटा है तो दूसरा क्या होगा 180 माइनस थीटा। ऐसा क्यों? क्योंकि दोनों को जोड़ने पर 180 आना चाहिए। तो ये लीजिए पहला ये तो दूसरा ये, तो दोनों को जोड़ा तो थीटा और ये थीटा प्लस माइनस के जुड़कर जीरो हो गए, योगफल 180 आना चाहिए था, तो ये लीजिए 180 डिग्री आ रहा है। तो इसका मतलब आपको जब ये कह रहा है दो कोण के बारे में और दोनों कोण संपूरक है, तो पहला कोण हुआ थीटा और इसका संपूरक कोण हो गया 180 माइनस थीटा, <clears throat> क्योंकि दोनों को ऐड करेंगे तो 180 आ जाएगा, इसी वजह से ये सप्लीमेंट्री Angles होंगे। चलिए आपको कह रहा है वह कोण मतलब थीटा निकालना है कितने डिग्री का होगा जो अपने संपूरक कोण का, ये रहा इसका संपूरक कोण एक बटा पांच हो, इसका वन बाई फाइव कर लेते हैं, तो ये इसका वन बाई फाइव कर लिया, तो ये एंगल अपने सप्लीमेंट्री एंगल का वन बाई फाइव है, तो ये बराबर हो गया प्रश्न के अनुसार। अब आपको निकालना क्या था, थीटा, वो एंगल ही तो निकालना था, तो निकल गया, फाइव इधर आ गया तो ये फाइव थीटा, फिर ये वन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो वन एटी माइनस थीटा ही रहेगा, वो माइनस का थीटा इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, और बराबर में कितना है 180 डिग्री। तो ये आंसर आ गया आपका सीधा सीधा, थीटा की वैल्यू आ गई कितना 30 डिग्री। तो वो एंगल ही पूछा था आपको, तो वो एंगल आ गया 30 डिग्री। अगर उसका सप्लीमेंट्री एंगल पूछते तो डेफिनेटली उसका सप्लीमेंट्री एंगल कितना हो जाएगा 150 डिग्री, तभी तो दोनों को जोड़ेंगे तब 180 बनेगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, 15 नंबर के बारे में क्या कह रहा है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है आपके सामने, डायग्राम बना हुआ है, तो क्या है डायग्राम बात कर लेते हैं। तो डायग्राम में आपको यही कह रहा है कि चित्र में आपको दे रखा है कि ए बी और डी सी एक दूसरे के समानांतर है, ठीक है, फिर डी ई और बी एफ भी एक दूसरे के समानांतर है, तो आपको x का मान निकालना। तो पहले तो देख लेते हैं जो ये लाइनें बोल रहा है वो कहां पर है। जैसे कि ए बी और डी सी, तो ये ए से बी।
और ये डी से सी, ये पैरेलल हो गई प्रश्न के अनुसार। तो ये लीजिए, इनको कर दिया हमने पैरेलल। फिर क्या कह रहा है, डी ई और बी एफ भी पैरेलल है, तो ये लीजिए डी ई और ये बी एफ, ये पूरी की पूरी, ये दोनों भी पैरेलल और ये दोनों भी पैरेलल, ठीक है। तो आपको पूछ रहा है x का मान क्या होगा, जो कि हमें दिख रहा है वहां पर है, और ये 40 है और ये 65 है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए निकाल लेते हैं, आसानी से निकल जाएगा। जैसा कि मैंने कहा तरीके अलग हो सकते हैं लेकिन आंसर सबका सेम होगा। तो देखिएगा, मैं इस त्रिभुज के बारे में बात कर लेता हूं। ये जो त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी और सी के बारे में, तो इस त्रिभुज ए बी सी के बारे में मैंने बात की तो मुझे पता है त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। तो दो तो मुझे पता है 40 और 65 है। ये जो एंगल बी है ये नहीं पता, तो ये निकाला जा सकता है। तो एंगल बी यहां से मैं देख सकता हूं, वैसे तो बिना लिखे भी सीधा हम यहां लिख सकते हैं। तो पैंसठ डिग्री और 40 डिग्री ये हो गया कितना 105 डिग्री, तो बचा हुआ ये कितना हो गया 75 डिग्री। तो आप तीनों को जोड़ेंगे तो अब 180 बन जाएगा। तो एंगल बी आ गया 180 में से माइनस कर दिया हमने ये कितना 105 डिग्री, तो ये आया 75 डिग्री, ठीक है यहां तक। अब देखिएगा प्रश्न ने ये कह दिया है कि ए बी और डी सी जो है वो पैरेलल है, समानांतर है। तो अगर ये 75 डिग्री है तो डेफिनेटली ये भी कितना होगा 75 डिग्री ही होगा। रीजन, क्योंकि ए बी और डी सी क्या है, समानांतर है, पैरेलल है, और ये जो बी से एफ है ये इनकी ट्रांसवर्सल लाइन है, मतलब क्या तिर्यकछेदी रेखा है। तो इसका मतलब दो समानांतर रेखाओं को जब एक तिर्यकछेदी रेखा काटती है तो एक ही तरफ बनने वाले कोण आपस में बराबर होते हैं, क्योंकि वो संगत कोण करस्पॉन्डिंग Angles होते हैं। तो ये 75 डिग्री है तो ये भी 75 डिग्री हो गया। अब हमें क्या निकालना है, एक्स, तो वो तो निकल चुका है। कैसे, देखिए ये लाइन और ये लाइन आपस में क्या है, समानांतर है प्रश्न के अनुसार, तो इनकी तिर्यकछेदी रेखा कौन सी हो गई, ये हो गई। तो इसका मतलब ये जो है दोनों ही कोण क्या हो गए, अंतः कोण हो गए, इंटरनल Angles हो गए। तो अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यकछेदी रेखा काटती है तो अंदर की तरफ बनने वाले दोनों कोण अंतः कोण कहलाते हैं, और अंतः कोणों का योगफल होता है 180 डिग्री। तो x डिग्री और 75 डिग्री मिलाकर 80, 180 डिग्री बनेगा। तो x का मान तो आ चुका है आपका, कितना होगा 180 में से ये तो पता ही है 75 माइनस कर दीजिए, तो x का मान हो गया आपके 105 डिग्री, जो कि ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, तीसरा। तो x पूछा था वो आ चुका है 105 डिग्री, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, 16 के बारे में।
क्या है क्वेश्चन नंबर 16, जो कि लैंग्वेज का क्वेश्चन दिख रहा है, तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 को। तो क्वेश्चन नंबर 16 है आपका, वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने पूरक कोण के बराबर हो। ठीक है, पूरक कोण इसका मतलब होता है क्या, कॉम्प्लीमेंट्री Angles, मतलब जब दो कोणों का योगफल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। चलिए निकाल सकते हैं, वैसे बड़ी बात नहीं है ये। वह कोण कितने डिग्री का होगा, तो वह कोण हमने मान लिया क्या है, थीटा, और उसका पूरक कोण, उसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा, 90 माइनस थीटा। ऐसा क्यों? क्योंकि दोनों को जोड़े तब 90 डिग्री होना चाहिए। तो एक अगर थीटा है तो दूसरा डेफिनेटली 90 माइनस थीटा होगा, तभी तो दोनों को ऐड करने पर 90 आएगा। तो ये वो कोण हो गया जिसके बारे में पूछ रहा है, और ये इसका पूरक कोण मतलब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो गया। तो प्रश्न कह रहा है वह कोण कितने डिग्री का होगा जो कि अपने पूरक कोण के बराबर है, तो इसका मतलब ये इसके बराबर है, तो ये लीजिए कर दिया बराबर। अब आंसर आ जाएगा माइनस थीटा इधर लेकर आ जाओ, प्लस का हो गया, तो two theta is equals to कितना, 90। तो हमें तो थीटा ही चाहिए, जो कि डेफिनेटली आ चुका है कितना, 45 डिग्री। तो ऑप्शन हम कह देंगे ऑप्शन कौन सा सही है, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इसका क्या, 45 डिग्री। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, 17 नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको क्या कह रहा है उसके बारे में बात करते हैं। तो 17 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, ये क्वेश्चन भी लैंग्वेज वाला ही है और वैसा ही कुछ दिख रहा है जो हमने अभी अभी किया है। तो क्वेश्चन नंबर 17 जो है उसके बारे में देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 17 आपको कह रहा है कि वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने संपूरक कोण के बराबर है। अभी बात कर रहा था पूरक कोण के बराबर, अब कह रहा है आपको संपूरक कोण के बराबर। चलिए निकाल लेते हैं, 60 डिग्री होगा, 120 डिग्री होगा, 90 डिग्री होगा या 150 डिग्री होगा। ठीक है, तो वह कोण कितने डिग्री का होगा हमें नहीं पता, तो मान लिया वह कोण क्या है, थीटा। किसकी बात कर रहा है, संपूरक कोण की, मतलब सप्लीमेंट्री Angles की। तो सप्लीमेंट्री Angles होते हैं 180 डिग्री। दो एंगल आपस में सप्लीमेंट्री Angles कहलाएंगे जब उनका टोटल 180 होगा। दो कोण आपस में संपूरक कोण कहलाएंगे जब उनका योगफल 180 डिग्री होगा। चलिए, तो कोण हो गया थीटा, तो इसका संपूरक कोण क्या होगा, 180 माइनस थीटा। इनको जोड़ लो तभी तो 180 बनेगा। तो प्रश्न कह रहा है वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने संपूरक कोण के बराबर हो, तो ये लीजिए बराबर, तो माइनस थीटा इधर लेकर आ जाए तो प्लस का हो गया, तो टू थीटा बराबर 180, तो डेफिनेटली थीटा की वैल्यू आ गई कितनी, 90। इसका ऑप्शन कौन सा सही हो गया, सेकंड ऑप्शन। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, 18 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 18, देखिए।
क्वेश्चन नंबर 18, ये भी लैंग्वेज वाला ही क्वेश्चन है। तो क्या है क्वेश्चन नंबर 18, ये आपको कह रहा है कि दो संपूरक कोण में 34 डिग्री का अंतर है, तो बड़ा कोण कितने डिग्री का होगा वो हमें बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 18 आपको कह रहा है दो संपूरक कोणों में अंतर 34 डिग्री का है, तो हमें पता है दो संपूरक कोणों का योगफल कितना होता है 180 डिग्री, तभी तो वो क्या कहलाते हैं संपूरक कोण। तो जैसे कि पहला कोण है थीटा वन, दूसरा कोण है थीटा टू, तो ये दोनों एंगल जो है सप्लीमेंट्री एंगल संपूरक कोण उसी समय होंगे जब इन दोनों का योगफल कितना होगा 180 डिग्री। अब प्रश्न ये कह रहा है कि उन कोणों में अंतर कितने डिग्री का है, 34 डिग्री का, तो योगफल 180 है तो अंतर है आपका कितना 34 डिग्री प्रश्न के अनुसार। तो आपको कह रहा है बड़ा कोण कितना होगा, तो देखिएगा आसान है, मैथमेटिक्स में हमने देखा है जब दो वेरिएबल का टोटल और उन्हीं दो वेरिएबल का डिफरेंस दे रखा हो, दो चर का आपको योगफल और उन्हीं दो चरों का अंतर दे रखा हो और आपको पहला चर निकालना हो तो वो हम निकाल सकते हैं कैसे, इन दोनों के योगफल का आधा करके। तो दोनों को जोड़ लेते, 180 और 34 हमने जोड़ दिया तो ये कितना हो जाएगा 214 डिग्री, और उसका करना है आपको आधा, तो उसका आधा कर लेते हैं तो ये कितना बन जाएगा आपके सामने, अगर इसकी बात करें तो 160 डिग्री हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया आपका पहला, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था जो कि आंसर दे रहा है 107 डिग्री। अगर यही आपको छोटा वाला कोण पूछता तो वो भी निकल जाता, अगर ये थीटा टू दूसरा वाला वेरिएबल पूछता एक तरह से, तो इन दोनों का अंतर करके उसका आधा कर लेते तो उसकी वैल्यू भी आ जाती। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, 19 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है देखिएगा, ये भी लैंग्वेज पर आधारित क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको कह रहा है कि वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने पूरक कोण के 5 गुने के बराबर है। तो देख लेते हैं इसको, वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने पूरक कोण के 5 गुने के बराबर है। तो वह कोण मान लिया हमने क्या, थीटा। इसका पूरक कोण 90 माइनस थीटा, क्योंकि दोनों को जोड़ू तभी तो 90 होगा, तो हो गया इसका कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। अब वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने पूरक कोण का 5 गुना है, तो इसका 5 गुना, तो ये लीजिए इसको 5 से गुणा करवा दिया, तब ये बराबर हो गया इसके थीटा के। तो आपको उस थीटा की वैल्यू ही निकालनी है, क्या वो 75 डिग्री है, क्या वो 55 डिग्री है, क्या वो 65 डिग्री है, या फिर वो 45 डिग्री है। देख लेते हैं, 5 का अंदर गुणा होगा तो 9 का 5 से ये तो 450 डिग्री आ जाएगा, 5 का थीटा से ये 5 थीटा आ जाएगा, माइनस का है मेरी तरफ आकर प्लस का हो जाएगा, तो ये थीटा और ये 5 थीटा कितना, 6 थीटा।
और ये कितना 450 डिग्री। ठीक है, यहां तक आपको तो थीटा निकालना है तो निकाल लेते हैं सीधा सीधा। तो 6 से ये चला जाएगा कितना, 7 बार 42, फिर कितना रहा 3, तो ये हो गया 30, तो अब 6 से चला जाएगा कितना 5 बार। ठीक है, तो कितना आ गया 75 डिग्री, मतलब ए ऑप्शन, यही पूछा था आपको। तो 6 से इसको कैंसिल कर दिया, 42 ये 30 हो गया, तो 6 से 30 गया 5 बार। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 220 के बारे में, क्या कह रहा है देखते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा। देखिएगा अभी कंटिन्यूअसली आपके लैंग्वेज वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, पहले डायग्राम वाले क्वेश्चन आए थे, अब आपके लैंग्वेज वाले क्वेश्चन है, फिर वापस से डायग्राम वाले क्वेश्चंस आएंगे। तो देखते हैं हमारा ये जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2020 20 नंबर क्या कह रहा है। तो देखिएगा आपको कह रहा है वह कोण कितने डिग्री का होगा जो अपने संपूरक कोण के 1/3 के बराबर है। संपूरक कोण मतलब सप्लीमेंट्री एंगल, मतलब 180 डिग्री योगफल। ठीक है, चलिए तो कोण मान लिया थीटा, तो इसका सप्लीमेंट्री एंगल मतलब इसका संपूरक कोण क्या होगा 180 माइनस थीटा, दोनों को जोड़ू तो 180 डिग्री आना चाहिए, तो आ रहा है जोड़ने पर बस। तो यह कोण है और ये इसका संपूरक कोण है, तो वह कोण कितने डिग्री का होगा, मतलब थीटा निकालना है, जो अपने संपूरक कोण का क्या है 1/3 है, तो ये लीजिए इसका 1/3, 3 आ गया इधर तो ये 3 थीटा, 1 अंदर चला जाएगा, 180 माइनस थीटा से मल्टीप्लाई होगा तो 180 माइनस थीटा ही रहेगा, माइनस थीटा इधर आएगा तो हो जाएगा प्लस का, और ये है 180 डिग्री, तो ये कितना आया 4 थीटा बराबर 180 डिग्री। तो आपको तो क्या निकालना है, थीटा निकालना है, तो निकाल लेते हैं। तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, 4 से डिवाइड कर लेते हैं, ये गया कितना 4 बार, 16, फिर कितना 2, तो अब चला गया 5 बार, 45 डिग्री। तो आपको यही पूछा है कितने डिग्री का होगा, तो ऑप्शन कौन सा सही है आपका, सेकंड ऑप्शन 45 डिग्री का। चलिए दूसरा कौन पूछता तो 180 में से 45 कम कर लेते तो उसका आंसर भी आ जाता। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 21, देखिए क्वेश्चन नंबर 21 आपको कह रहा है कि दो आपको दे रखे हैं क्या संपूरक कोण, उनका अनुपात आपको दे रखा है कितना, 2:3 है। तो बताइए छोटा कोण कितने डिग्री का होगा। देखिएगा हमें पता है संपूरक कोणों का योगफल कितना होता है 180 डिग्री, तो ये दोनों का टोटल होता है 180 डिग्री। अब ऊपर हमने टोटल लिखा है तो रेशियो के नियमानुसार नीचे दोनों कोणों के योगफलों का अनुपातों का टोटल भी लिख लेंगे। तो अगर हम देखें तो अनुपातों के योगफल का टोटल कितना, सॉरी अनुपातों का योगफल कितना है, 2 और 3 है, तो 2 और 3 का टोटल हो गया कितना 5।
मल्टीप्लीकेशन में आ जाता है जिसके बारे में बात कर रहा है, छोटे वाले कोण के बारे में बात कर रहा है, तो छोटे वाला कोण मतलब अनुपात कितना काम आएगा, दो, तो ये लीजिए दो। कर लेते हैं इसको, कैंसिल कर दिया इसको पांच से, तो ये पहले चला गया तीन बार पंद्रह, फिर कितना हुआ ये तीस, तो ये फिर चला गया छह बार, तो ये आंसर आ गया कितना सेवेंटी टू डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू के बारे में। अब देखिएगा, अब फिर से स्टार्ट हो रहे हैं आपके जो डायग्राम वाले क्वेश्चंस हैं वो। तो ट्वेंटी टू जो है आपका वो क्या है क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपको कह रहा है कि चित्र में आपको दे रखा है, डायग्राम में आपको दे रखा है क्या, ये थ्री एक्स ये एक्स इस तरह से, और आपको कह रहा है कि एक्स का मान क्या होगा। चलिए निकाल सकते हैं, और कुछ नहीं बोला है कौन किसके समानांतर है वगैरह वगैरह इस तरह से, ठीक है। तो केवल एक्स निकालना है तो निकाल लेंगे। कैसे देखिएगा, नियम हमें पता है और वही नियम जो पार्ट फर्स्ट में स्टार्टिंग में हमने देखे थे, और मैंने कहा था उन्हीं नियम से, उन्हीं जो लॉजिक है, जो कंसेप्ट्स हैं, जो प्रॉपर्टीज थी हमारे Angles की, जो गुण थे, उन्हीं से क्वेश्चंस बनेंगे, वही चीजें हम देख रहे हैं और उन्हीं से क्वेश्चंस हो भी रहे हैं। देखिएगा, हमें एक बात पता है कि किसी एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योगफल होता है आपका तीन सौ साठ डिग्री। तो three x, three x, x और एक सौ पचास डिग्री है, एक दो तीन और चार कोण है, चारों कोणों का योगफल तीन सौ साठ डिग्री जरूर होगा, क्योंकि एक ही बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योगफल हमेशा तीन सौ साठ डिग्री होता है। तो बस इस नियम को काम में लेके एक सेकंड में आंसर दे सकते हैं। तो लेते हैं इसका आंसर। तो इन सबको ऐड कर लेते हैं, थ्री एक्स और थ्री एक्स कितना हो गया सिक्स एक्स, और एक्स कितना हो गया सेवन एक्स, प्लस कितना है एक सौ पचास, इन सब का टोटल होगा तीन सौ साठ डिग्री। तो ये आ गया सेवन एक्स, वन फिफ्टी को उधर भेज देंगे तो एक सौ पचास उधर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा कितना दो सौ दस डिग्री। तीन सौ साठ में से एक सौ पचास कम कर लेते, तो तीन सौ साठ में से एक सौ पचास हमने कम कर लिया तो हो गया दो सौ दस डिग्री। आपको तो सिर्फ x निकालना है, तो ये लीजिए निकल गया तीस डिग्री, मतलब ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है आपका पहला ऑप्शन। ये आप उसी समय कर पाएंगे जब आपको ये बात पता होगी कि एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योगफल तीन सौ साठ डिग्री होता है, अदरवाइज ये क्वेश्चन का आंसर नहीं आ पाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के बारे में।
अगेन आपके पास डायग्राम आ चुका है, तो क्या है 23 देखिएगा, कुछ चीजें आपको दे रखी है डायग्राम के अंदर और कुछ आपको लैंग्वेज में बता रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 23 आपको क्या कह रहा है, चित्र में x है जो 45 डिग्री है, ठीक है, तो y का मान क्या होगा, चलिए देख लेते हैं। उसके अलावा आपको z और u ये सारी चीजें भी दे रखी है, लेकिन पूछा केवल और केवल y का ही मान है। चलिए देखिएगा, ये L1 और L2 मतलब हो गया लाइन पहली और लाइन दूसरी। तो मैं यहां से एक बात तो जरूर देख सकता हूं कि L1 और L2 दोनों की दोनों प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, इंटरसेक्टिंग लाइन है। क्यों? क्योंकि आप देख लीजिए ये है L1 और ये है L2, तो दोनों एक दूसरे को एक बिंदु पर इंटरसेक्ट कर रही है, मतलब प्रतिच्छेद कर रही है। तो प्रतिच्छेदी रेखाओं के लिए हमने एक कोण का प्रकार पढ़ा था, शीर्षाभिमुख कोण, मतलब वर्टिकली अपोजिट Angles. उसमें क्या था, इस तरह से ये दोनों कोण आपस में बराबर होते थे और वैसे ही ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होते थे। तो यहां से अगर मैं देखूं x का मान हमें पता है 45 डिग्री, तो जैसे ही x का मान आपको 45 डिग्री पता है तो आप z का मान भी बता सकते हो 45 डिग्री ही होगा। क्यों? क्योंकि दोनों के दोनों आपस में क्या है, शीर्षाभिमुख कोण है, वर्टिकली अपोजिट एंगल से। तो जब z का मान आ गया तो y का मान तो निकल गया, बचा ही नहीं कुछ। क्यों? क्योंकि y के लिए हम ये बात कह सकते हैं कि एक सीधी लाइन पर एक ही बिंदु पर ये लाइन हो गई सीधी हमारी L2 जिसको नाम दिया गया, एक लाइन पर एक ही बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल होता है 180 डिग्री। तो दो कोण बन रहे हैं Z और Y, तो Z और Y का टोटल होगा आपके 180 डिग्री। Z और Y में से Z तो हमें पता है कितना है, 45 डिग्री है, तो आपको निकालना तो Y है, तो 45 को उधर भेज दीजिए, तो 180 माइनस Z कर लूं और Z की वैल्यू है 45 डिग्री। कहां से आई 45 डिग्री? X की वैल्यू 45 थी इसलिए Z 45 हुआ। क्यों? क्योंकि X और Z दोनों ही शीर्षाभिमुख कोण वर्टिकली अपोजिट एंगल से, वो क्या होते हैं अभी भी एक्सप्लेन किया और पार्ट फर्स्ट में भी आपको बता रखा है। चलिए 180 में से 45 डिग्री हम लेस कर लेते हैं तो कितना बन जाएगा ये, ये बन जाएगा आपके 135 डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड ऑप्शन। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 के बारे में। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 24 भी वैसा ही कुछ दिख रहा है। चलिए इसका क्वेश्चन का आंसर तो और भी आसान है। आपको पूछ रहा है इसमें क्या, Y का मान क्या होगा ये पूछा जा रहा है, तो y का मान तो देखते ही हम बता सकते हैं 25 डिग्री होगा। इसका वाला ऑप्शन कौन सा सही है? पहला ऑप्शन। आसान है, क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये दोनों ही कोण, ये जैसे कि पहली रेखा है, ये दूसरी रेखा है, ठीक है, ये x है, ये कितना है z है, ये है 25 और इसके सामने वाला है y। तो हमें पता है दो तिर्यकछेदी रेखाएं, दो ट्रांसवर्सल लाइन, सॉरी दो इंटरसेक्टिंग जो लाइन होती है उनका जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है, प्रतिच्छेदी बिंदु होता है, उस पर विपरीत दिशाओं में बनने वाले कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर। तो अगर ये x है तो ये z है तो ये तो बराबर होंगे, पर होंगे कितने ये नहीं पता, लेकिन बराबर जरूर होंगे। तो ये 25 डिग्री है तो डेफिनेटली y का मान भी 25 डिग्री ही होगा, और वही पूछा है तो y की वैल्यू आ गई आपके 25 डिग्री, जो कि ऑप्शन हो गया आपका ऑप्शन नंबर पहला। चलिए बात करते हैं, अब इसको करने के वैसे और भी तरीके हो सकते थे, जिनको ये शीर्षाभिमुख कोण वर्टिकली अपोजिट Angles की नॉलेज नहीं होगी वो कैसे करेंगे वो भी बता देता हूं। वो करेंगे आपके इस तरीके से, ये एक लाइन लेंगे जिस पर एक बिंदु लेंगे, तो इस लाइन पर एक बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल 180 होगा। तो ये 25 है तो इसको निकालेंगे और इस x का मान निकालेंगे 180 माइनस क्या 25, ठीक है। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, कम कर लेते हैं 180 में से 25 को, तो 155 डिग्री, ये 155 डिग्री आया। अब फिर वो क्या करेंगे, अब ये वाली लाइन लेंगे, अब इस पर ये दोनों कोण है x और y, तो इन दोनों कोणों का योगफल भी 180 डिग्री होगा, क्योंकि एक लाइन पर एक बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल 180 होता है। तो x का मान तो 155 प्लस y का मान पता नहीं, लेकिन दोनों का टोटल 180, फिर 155 को उधर भेज देंगे तो 180 में से 155 कम करेंगे 25 ही आएगा, ठीक है। तो अगर आपको सीधा का सीधा शीर्षाभिमुख कोण वर्टिकली अपोजिट Angles का नियम पता है तो आपको ये कुछ भी करना नहीं है, सीधा ऑप्शन टिक करना, और नहीं तो फिर ये करना पड़ेगा। चलिए, तो अभी तो हमें पता है इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कौन सा, 24। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में। क्या कह रहा है 25 नंबर, देखिएगा, डायग्राम का ही क्वेश्चन है, तो क्या है क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 आपको कह रहा है, चित्र दे रखा है, डायग्राम दे रखा है, इसमें आपको फाइंड आउट करना है x का मान। तो निकाल लेते हैं x का मान क्या होगा वो, और कोई जानकारी नहीं दे रखी है कि कौन क्या है, कौन समानांतर है या वगैरह वगैरह। चलिए ठीक है, निकाल लेते हैं x की वैल्यू। कैसे निकलेगी x की वैल्यू देखिएगा। इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये 5x है, ये 3x है और ये कितना है 2x है। चलिए ठीक है, अगर इसकी वैल्यू हमें x की वैल्यू निकालनी है, चलिए तो x की वैल्यू के लिए अगर हम देखें देखिएगा, अगर इनको हम इस तरह से देखें और ये तिर्यकछेदी रेखाएँ हो तो क्या ये कोण बराबर होंगे? जैसे कि अगर मैं ए बी और एफ ई के बारे में बात करूं तो ए बी और एफ ई आपस में तिर्यकछेदी रेखाएँ हैं, डेफिनेटली है, क्योंकि किसी एक बिंदु पर कट रही है दोनों एक दूसरे से, तो ये तिर्यकछेदी रेखाएँ तो हो गई। तो फिर ये फाइव एक्स है अगर, जैसे कि ये है नाम इसका आपके एफ और ये नाम है इधर इसका क्या ई, ये आगे जाने पर ये है बी और ये नाम है इधर ए। ठीक है, यहां लिख लेते हैं। अब देखिएगा, क्या ये दोनों की दोनों लाइनें आपस में इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं? क्या ये तिर्यकछेदी रेखाएँ हैं? तिर्यकछेदी रेखाएँ यही होती है जब दो लाइनें एक दूसरे को एक बिंदु पर काटती हो, तो बिल्कुल डेफिनेटली ये कट कर रही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दोनों तिर्यकछेदी रेखाएँ हैं। तो ये पांच एक्स है, तो इसके सामने वाला एंगल ये भी कितना होगा, पांच एक्स ही होगा। तो इसका मतलब मैं इसको ये कह सकता हूं कि ये कितना हो गया आपके फाइव एक्स, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब तो हमारा आंसर बिल्कुल आ चुका है। कैसे देखिए, ये आपका सी से लेकर जो डी तक है, ये सी से डी जो है आपकी, ये क्या है, ये एक सीधी लाइन है। इस एक स्ट्रेट लाइन पर, एक सीधी लाइन पर, एक बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले सभी कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। तो इस सीडी लाइन पर, इस बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले कोण कौन कौन से हैं, थ्री एक्स है, फाइव एक्स है और टू एक्स है। इन तीनों का योगफल कितना होगा, 180 डिग्री। तो जोड़ लेते हैं, तीन एक्स और पांच एक्स आठ एक्स और दो एक्स कितना, दस एक्स, ये बराबर आ गया 180 डिग्री। तो ये मैंने कैंसिल कर दिया, x का मान चाहिए था वो आया 18 डिग्री, जो कि ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। तो सिंपल सा काम था, आसानी से कर लिया। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है उसके बारे में। डायग्राम है इसमें भी और अच्छा खासा डायग्राम दिख रहा है, देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 आपको कह रहा है, चित्र दे रखा है और चित्र में आपको पैरेलल जो है, समानांतर जो है उसके बारे में जानकारी दे रहा है कि ए बी और सी डी जो है वो आपस में समानांतर है। तो आप देख सकते हैं ए बी कहाँ है और सी डी कहाँ है। ए बी तो ये रहा और सी डी आपके ये रहा। तो प्रश्न के अनुसार दोनों समानांतर हैं, पैरेलल है, ठीक है। एंगल एक जो है उसकी वैल्यू निकालनी है और एंगल एक कहाँ है वो भी बता रखा है। ये रहा आपका एंगल एक।
इस एक एंगल की वैल्यू आपको निकाल के बतानी है। तो वो तो निकल चुकी है वैसे भी, बिना पेन चलाए मैं कह सकता हूं 55 डिग्री होगा। कैसे? क्योंकि ये जो बीच में आपको लाइन दिख रही है एल डॉटेड लाइन जो है वो इन दोनों लाइंस के पैरेलल है, समानांतर है, पर कहीं लिखा हुआ नहीं है तो डेफिनेटली नहीं लिखा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इन दोनों के सेंटर में खींची गई है तो वो इसीलिए खींची गई है ताकि ये जो एक दो और ये ए एंगल नाम दिए गए अलग अलग, अभी एक पूछा है दो भी पूछ सकता था, पूरा ए भी पूछ सकता था, वो मैं दो तीनों बता दूंगा आपको क्या क्या होंगे, लेकिन पूछा केवल अभी वन की वैल्यू है। तो ये जो डॉटेड वाली लाइन दिख रही है आपको एल, ये इन दोनों लाइनों के समानांतर है। तो जब इन दोनों के समानांतर है तो फिर तो देखकर ही आंसर निकल रहा है। जब ये लाइन डॉटेड इस सीडी के भी समानांतर है तो Z आकृति बन रही है, और वो Z कहाँ है देखिएगा, ये Z बनता हुआ आपको नजर आ रहा है। तो Z बन रहा है, इसका मतलब ये 55 डिग्री और ये वन एंगल जो है, एंगल कौन सा, एक नंबर, ये 55 डिग्री और ये वन नंबर एंगल जो है आपस में एकांतर कोण हो गए, ऑल्टरनेट Angles हो गए, तो आपस में बराबर होते हैं वो। तो एक एंगल का मान आ गया 55, वही हमें पूछा था तो हमारा आंसर तो आ गया। अब देखिएगा इसी में और क्या पूछ सकता था, दो नंबर एंगल के बारे में पूछता, पूछा नहीं है वैसे तो, अगर एंगल नंबर टू पूछता तो भी हम निकाल सकते थे। कैसे देखिएगा, ये जो डॉटेड लाइन आपको दिख रही है जो कि ऊपर वाले के समानांतर है, तो इस ए बी के भी समानांतर है, तो यहां पर भी एक Z बन रहा है, ये देखिए इस तरह से। तो ये Z आकृति उल्टी Z आकृति है, लेकिन Z तो बन ही रहा है, तो इसका मतलब 38 डिग्री और ये जो टू एंगल है ये भी आपस में एकांतर कोण हो गए। और एकांतर कोण क्या होते हैं, जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो अंदर की तरफ Z आकृति में अंदर की तरफ बनने वाले कोण एकांतर कोण होते हैं और उनकी वैल्यू बराबर होती है। तो एंगल टू आ जाता है यहां से 38 डिग्री। ठीक है, अगर आपको यही ये एंगल पूछा जाता पूरा का पूरा, अगर ये पूरा जो A है जिसको नाम इन्होंने A दिया है, अगर ये A पूछा जाता तो वो तो वन और टू के टोटल के इक्वल है, तो 55 डिग्री और 38 डिग्री हम जोड़ लेते तो ये वाला जो एंगल दिख रहा है आपको ये पूरा एंगल निकल जाता। लेकिन अभी क्वेश्चन के बारे में बात करें तो केवल एंगल फर्स्ट पूछा है तो उसका आंसर हम कर चुके हैं कितना, 55 डिग्री। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 के बारे में। अगेन डायग्राम है, वैसा ही कुछ डायग्राम है जो अभी देखा था। तो क्वेश्चन नंबर 27 जो है क्या कह रहा है देखिएगा, चित्र दे रखा आपको और चित्र में क्या कह रहा है, चित्र में आपको कह रहा है ए बी और सी डी जो है वो समानांतर है।
ठीक है, ए बी कहाँ है दिखाई दे रहा है आराम से, सी डी कहाँ है वो भी हमें दिखाई दे रहा है। तो प्रश्न के अनुसार ए बी और सी डी हो गए समानांतर, ये आपके ए बी और ये आपके सी डी या डी सी कुछ भी कह दीजिए, ये दोनों हो गए पैरेलल। फिर x का मान निकालने को कहा गया है सीधा सीधा, चलिए ठीक है निकाल लेंगे। तो अगर आप देखें ये जो L दिख रहा है आपको, L लाइन जो दिख रही है पिछले वाले क्वेश्चन की तरह ही है डायग्राम पूरा का पूरा, बस वहां कुछ और पूछा था और यहाँ कुछ और पूछा है, इतना ही फर्क है। तो ये जो L लाइन है ये डॉटेड लाइन है, ये नहीं होती तो भी हम ड्रॉ करते इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, पर डायग्राम में ही बनाकर दे दी है तो और भी आसान है फिर तो हमारे लिए। तो ये जो डॉटेड लाइन आई है ये ए बी और डी सी इन दोनों के समानांतर ही होगी, क्योंकि अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो फिर हम लेते हैं इसको अब किस तरह से काम में, देखिएगा। आपको पूछा है x का मान क्या होगा, मतलब इसकी वैल्यू पूछी है आपको, इसके बाहर वाले एंगल के बारे में पूछा। तो इसका अंदर वाला एंगल तो हमने अभी निकालना सीखा ही था, वन और टू निकाले थे, दोनों को ऐड किया था तो ये अंदर वाला एंगल निकल जा रहा था। तो आप पहले ये अंदर वाला निकाल लीजिए, फिर एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योगफल 360 डिग्री होता है, तो अंदर वाला तो पता चल गया, दो ही कोण बन रहे हैं इस बिंदु पर, तो एक तो ये और दूसरा ये बाहर जो कि x नाम दिया गया है, तो ये अंदर वाला आप निकाल लेंगे और बाहर वाला कितना होगा, 360 में से अंदर वाला घटा देंगे तो बाहर वाले का मान आ जाएगा। तो निकाल लेते हैं, ये अंदर जो है वो ये है आपके एंगल वन और एंगल टू जो है उनके टोटल के बराबर। तो एंगल वन कितना है, तो एंगल वन आराम से देख सकते हैं, अभी अभी एक्सप्लेन किया है पिछले क्वेश्चन में। तो एंगल वन जो है वो होगा आपका कितना, ये z बन रहा है आपके, तो एंगल वन हो गया 45 डिग्री। तो ये लीजिए एंगल वन हो गया 45 डिग्री, ठीक है। फिर एंगल टू कितना होगा वो भी देख लेते हैं, अगेन z बन रहा है, कहां पर, ये देखिए ये डॉटेड लाइन और ये जो डीसी है ये भी समानांतर है, तो इस बार उल्टा z बन रहा है, ये बना उल्टा z, तो बन गया उल्टा z। तो ये जो टू है वो कितना हो गया 30 डिग्री, तो टोटल कितना हो गया इनका, ये हो गया 75 डिग्री, ठीक है। किनका, इन दोनों का टोटल। इसका मतलब जो अंदर वाला एंगल मैं कह रहा था ये आ गया कितना, 75 डिग्री। मुझे तो ये बाहर वाला एंगल निकालना है जो कि x बोला गया है प्रश्न में। तो मुझे एक बात पता है कि एक बिंदु पर बनने वाले सभी कोणों का योगफल कितना होता है, 360 डिग्री होता है। तो बनने वाले दो ही एंगल है, एक तो ये अंदर जो कि 75 डिग्री है जो कि वन और टू के टोटल के बराबर है, वो मैंने निकाल लिया। वन आ गया 45 के बराबर क्योंकि एकांतर कोण हो गया, टू आ गया 30 डिग्री के बराबर क्योंकि ये भी एकांतर कोण हो गया। तो दोनों को ऐड किया तो ये अंदर वाला कोण आ गया टोटल 75 डिग्री का। अब इस बिंदु पर x और 75 बन रहा है, तो एक बिंदु पर टोटल 360 बनता है, 75 बन चुका है तो x कितना होगा अभी निकाल लेते हैं।
तो x प्लस पिचहत्तर बराबर 360 डिग्री। X डिग्री का मान कितना होगा, 360 डिग्री में से 75 डिग्री हम कर लेते हैं कम, तो 60 और इधर से 15 कम कर लिया तो ये हो गया दो सौ पिचासी डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर ए। तो यही आपको पूछा गया है कि आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन ए 285 डिग्री। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है उसके बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 28 के बारे में बात कर लेते हैं। ये भी डायग्राम वाला ही क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 28 क्या कह रहा है देखिएगा, आपको कह रहा है चित्र में ए बी और सी डी क्या है, समानांतर है। तो आप देख पा रहे हैं कि ए डी कहाँ है और सॉरी ए बी कहाँ है और सी डी कहाँ है। चलिए, तो ए बी ये रहा ऊपर वाला और सी डी कहाँ है ये रहा। आपको एक्स का मान बताना है। चलिए निकाल लेते हैं। थोड़ा बहुत वैसा ही है, या यूं कहते हैं पूरा ही वैसा है जो हमने अभी अभी समझा था। ये दोनों तो हो गए पैरेलल, ठीक है। अब इस x का मान कैसे निकलेगा, तो देखिएगा जैसे कि अभी पिछले दो क्वेश्चंस में आपको डॉटेड लाइन बीच में दे रखी थी, यहां पर हमने ड्रॉ कर ली ये इस तरह से डॉटेड लाइन। क्यों ड्रॉ कर ली, क्योंकि हमें इसका आंसर निकालना है, ठीक है यहां तक। अब ये जो डॉटेड लाइन है जिसको मैं नाम ये दे सकता हूं ए बी सी डी और ई है, तो इसको नाम दे दिया एफ और जी। ये एफ जी जो हमने ड्रॉ की है ये ए बी और सी डी इन दोनों के समानांतर होगी। कैसे होगी, हमने इसीलिए ड्रॉ की है कि ये पैरेलल हो इनके, तभी आंसर निकल पाएगा। फिर तो आंसर आ गया, कुछ बचा नहीं इसमें खास। कैसे देखिएगा, जैसे ही हमने ये डॉटेड लाइन ड्रॉ की, ये जो x है ये x दो एंगल में टूट गया, जिसको नाम दे दिया वन और टू। ये ऊपर वाला हो गया वन और ये नीचे वाला हो गया आपके टू, ठीक है यहां तक। तो वन और टू जो है वो x के बराबर हो गया, x डिग्री जो है वो वन और टू के इक्वल हो गया, क्योंकि दो भागों में टूट रहा है। तो वन निकाल लो, टू निकाल लो, दोनों को जोड़ लो, x का मान आ जाएगा। तो वन निकालना क्या, वन तो निकल चुका है। कैसे देखिए, एंगल वन क्या होगा, ए बी और ये जो एफ जी है ये दोनों समानांतर है, तो हमें पता है ए बी और एफ जी समानांतर है। तो ये जो लाइन आपको दिख रही है यहां पर ए से ई, ये इसकी तिर्यकछेदी रेखा हो गई, मतलब ट्रांसवर्सल लाइन हो गई। तो जब दो समानांतर रेखाओं को एक तिर्यकछेदी रेखा काटती है तो अंतः कोण जो होते हैं उनका योगफल कितना होता है, 180 डिग्री। तो 108 है और दूसरा एक है, एक डिग्री नहीं है, नाम है उसका एक। तो क्या होगा, वन की वैल्यू 180 में से 108 कर लो कम, तो एंगल वन आ जाएगा आपके पास कितना, 72 डिग्री।
ठीक है, तो 72 डिग्री आ गया आपका वैल्यू किसका, वन नंबर का। सेकंड नंबर भी सेम इसी तरह से निकलेगा। तो देखते हैं एंगल सेकंड क्या होगा, इसको ऊपर लिख लेते हैं थोड़ा। ये जो x का मान हमने दो भागों में बांटा है वन प्लस टू, उसको यहां लिख लेते हैं। चलिए एंगल टू निकाल लेते हैं, वो क्या होगा, ये एफ जी और ये सी डी ये भी समानांतर है। ये जो आपके ई सी है ये सम, ये इनकी तिर्यकछेदी रेखा ट्रांसवर्सल लाइन हो गई। तो ये दो और 112 डिग्री जो है एंगल नंबर टू और 112 डिग्री ये भी क्या हो गए, अंतःकोण हो गए, इंटरनल Angles हो गए। तो इन दोनों का टोटल कितना होगा, 180 डिग्री होगा। इसका मतलब एंगल नंबर टू क्या हो गया, 180 माइनस 112 डिग्री। तो माइनस कर लेते हैं, तो एंगल टू कितना आ जाएगा, तो 180 में से 112 कम कर ले तो ये 8 किया तो 20, फिर कितना हो गया ये 68 डिग्री। ठीक है, तो एंगल वन आ गया 72, एंगल टू आ गया 68। हमें तो x बताना है जो कि वन और टू के टोटल के बराबर है, तो दोनों को ऐड कर लेते हैं। वन है 72, ये लीजिए, ये है 68, तो ये लीजिए, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं जो कि आएगा कितना, 140 डिग्री। और वो है हमारा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड ऑप्शन। वैसे ये लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं थी, बिना लिखे भी हम यहीं पर सब कर सकते थे, लेकिन यहाँ लिख कर करते तो थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता दिखने में, इसलिए यहाँ से अलग से लिख दिया ताकि आसानी से दिख सके। तो ये था क्वेश्चन नंबर 28। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29 के बारे में। देखिएगा क्या कह रहा है आपको क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 आपको कह रहा है डायग्राम बना हुआ आपके सामने, इसमें आपको समानांतर दे रखा है कौन कौन, ओपी और आरएस। ओपी और आरएस जो है वो आपस में समानांतर। ओ कहाँ है, ये है आपका ओ, लिखा हुआ नहीं है, यही है ओ। ठीक है, तो ओपी और आरएस समानांतर है, तो ये लीजिए, ये ओपी और ये आपके आरएस, ये दोनों समानांतर है, पैरेलल है। चलिए ठीक है, यहां तक। पी क्यू आर का मान क्या होगा, पी क्यू आर मतलब इसकी वैल्यू पूछिए जिसको नाम मैंने थीटा दे दिया, और ये 110 डिग्री और वो 130 डिग्री आपको दे रखा है। कैसे निकलेगा, डायरेक्ट ऐसे कुछ करके निकाल सकते हैं? नहीं। आप सोच रहे हैं यहीं से अगर आंसर निकल जाएगा तो वो नहीं निकलने वाला। तो क्या करेंगे हम, तो हम थोड़ा सा इसमें काम इस तरह से करेंगे कि ये जो ओपी है इस लाइन को लेकर जाएंगे हम आगे।
ठीक है, और एकदम स्ट्रेट ही लेकर जाएंगे और उसको नाम दे देंगे, लास्ट जो है O P R S Q है तो इसको नाम दे दिया हमने टी। तो ये जो आपके ओ से टी आई है ये पैरेलल है किसके, समानांतर है किसके, आर एस के। क्यों? क्योंकि हमने ही इसको ड्रॉ किया है और हमारी सहूलियत के लिए, मतलब क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ड्रॉ किया है, तो हमने डेफिनेटली एकदम स्ट्रेट इसको ड्रॉ किया है ताकि जिस प्रकार से आर एस और ओ पी प्रश्न के अनुसार पैरेलल था, उसी प्रकार से आर एस और ये पूरी लाइन जो कि ओ टी नाम दिया गया है ये भी क्या हो, पैरेलल हो। चलिए ठीक है, यहां तक। अब हमें तो निकालना है थीटा, तो निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं एक लाइन पर एक बिंदु पर एक ही तरफ बनने वाले कोणों का योगफल कितना होता है, 180 डिग्री। तो ये 110 है, तो ये कितना हो गया, 70 डिग्री। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए ठीक है, लेकिन अभी भी थीटा निकालना वो अभी भी नहीं आया है, अब निकल जाएगा। <clears throat> कैसे देखिएगा, अगर मैं बात करूं जैसे कि आर एस और ये जो लाइन है ओ टी दोनों एक दूसरे के समानांतर है, तो ये इनकी क्या होगी, तिर्यकछेदी रेखा। तो इसका मतलब ये दो समानांतर रेखाएं हैं, ये इनकी तिर्यकछेदी रेखा है, तो अंदर की तरफ ये जो दोनों कोण हैं इन दोनों कोणों को हम कहते हैं अंतः कोण, और इनका योगफल होता है 180 डिग्री। तो 180 डिग्री में से ये तो 130 डिग्री है, तो बचा हुआ ये कोण कितने डिग्री का हो गया, ये कोण हो गया 50 डिग्री का, तभी तो दोनों का योगफल 180 डिग्री हो जाएगा। तो ये 50 डिग्री है, तो फिर ये कितने का होगा, ये भी 50 डिग्री का ही होगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों कोण आपस में कौन से कोण होंगे, ये दोनों ही कोण आपस में शीर्षाभिमुख कोण, वर्टिकली अपोजिट Angles होंगे। तो ये 50 है तो ये भी 50 हो गया, लेकिन अभी भी हमें तो थीटा निकालना था, वो नहीं निकला, पर अब निकल चुका है। क्यों? क्योंकि अब हमारे सामने एक त्रिभुज बन चुका है, वो त्रिभुज है P, ये कोई पॉइंट नाम कुछ भी दे सकते हैं, और ये Q इस तरह से। ये है आपका त्रिभुज, और त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है, उसमें से दो हमें पता है और तीसरा हमको निकालना है, तो वो निकाल सकते हैं हम। तो थीटा की वैल्यू मैं कह सकता हूं तीनों का योगफल 180 होगा, उसमें से दो का योगफल हम कर लें तो ये हो गया 50 और 70 कितना, 120 डिग्री। तो 180 में से 120 कम कर लो तो आंसर आया 60 डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, तीसरा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 29, जो कि हमें आंसर दे रहा है सी ऑप्शन, और जो कि है 60 डिग्री, जो कि बहुत ही आसानी से आपको समझाया गया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 3030 के बारे में।
देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, जानकारी काफी दे रखी है इसमें, और पूछा आपको है किसके बारे में वो भी हम देख लेते हैं। चित्र में आपको कह रहा है कि ए बी और सी डी समानांतर है। चलिए ए बी और सी डी समानांतर है तो देख लेते हैं कहाँ है ए बी। ये है आपके ए बी और सी डी कहाँ है, ये रही, दोनों समानांतर हो गई, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कह रहा है सी डी और ई एफ भी समानांतर है, तो ये लीजिए, ये सी डी और ये ई एफ। एक तरह से हम ये कह सकते हैं ये तीनों लाइनें एक दूसरे के पैरेलल है, समानांतर है। चलिए यहां तक भी ठीक है। फिर आपको कह रहा है ई ए जो है वो क्या है, वो आपके परपेंडिकुलर है ए बी पर, मतलब ई ए जो है वो लंब है ए बी पर। तो ई ए कहाँ है, ये रही ई से ए, ये लंब है ए बी पर, तो ए बी ये रही। तो इसके कहने का मतलब हुआ कि ये जो कोण है ये 90 डिग्री का है। वैसे ये नहीं कहता, और अगर इस तरीके से हम इसके बनने का तरीका देखें कोण का, तो वो आपको 90 डिग्री ही बता रहा है। पार्ट फर्स्ट में मैंने आपको बताया था। तो ये हो गया आपके 90 डिग्री प्रश्न के अनुसार। अब आपको क्या पूछ रहा है, तो ये पूछ रहा है बताइए z का मान क्या होगा, और z मैं देख सकता हूं वो x भी दे रखा है, y भी दे रखा है, और भी 55 डिग्री और ये सब कुछ दे रखा है। तो x y काम आएंगे या नहीं आएंगे ये तो हमें नहीं पता, लेकिन हमें तो z निकालना है, तो उसी पर फोकस करते हैं। तो देखिएगा, जैसा कि आपको प्रश्न ने कहा है कि ये जो ए बी है इस सी डी के समानांतर है, फिर ये कहा है कि सी डी जो है वो ई एफ के समानांतर है, तो डेफिनेटली ये यही कह रहा है कि ये जो ए से बी है लाइन, ये ई एफ के भी क्या है, समानांतर है, मतलब पैरेलल है। ठीक है, यहां तक। तो दो लाइनें पैरेलल समानांतर कब होती है, जब उन दोनों के बीच की लंबवत दूरी, परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या रहती है, एक समान रहती है। और प्रश्न ने यह भी कह दिया है कि ये ई से ए जो है हमने यहाँ पर लंब खींचा है, 90 डिग्री पर डाला गया है, तो ये जो एंगल है ये पूरा ये भी 90 डिग्री का ही होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गई उन दोनों के बीच की, क्योंकि वो पैरेलल है। तो ये 90 डिग्री है, तो ये इधर लंब है तो ये भी उधर लंब ही हुआ, परपेंडिकुलर ही हुआ, तो ये पूरा कितना है 90। तो पूरे में से 55 डिग्री तो हमें पता है ये नीचे वाला है, ऊपर वाला z है जिसकी वैल्यू हमें निकालनी है, तो वो वैल्यू हम आसानी से बता सकते हैं कि z प्लस पचपन डिग्री मिलाकर कितना है 90 डिग्री। तो आपको तो z निकालना है तो निकाल लीजिए, 90 डिग्री में से 55 डिग्री कर लीजिए कम, तो कितना हो जाएगा 5, ये 60 और ये कितना 35। तो ऑप्शन हो गया हमारा क्या, ए। तो आपको यही पूछा है कि z का मान क्या होगा, तो z की वैल्यू आ रही है 35 डिग्री। ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30। बात करते हैं हमारे इस चैप्टर के और आज के वीडियो के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31 के बारे में, जो कि हमारे इस चैप्टर Lines and Angles का लास्ट क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 31।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 31 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 31 में भी डायग्राम ही है और डिटेल्स भी दे रखी है। तो डिटेल्स के अनुसार अगर हम देखें तो कह रहा है कि चित्र में यदि PQ और RS क्या हो, समानांतर हो, तो मैं देख लूं PQ कहाँ है, ये रहा आपका P से Q, और RS कहाँ है, ये रहा आपका R से S। फिर कह रहा है MXQ 135 डिग्री है, MXQ 135 डिग्री है, दिख भी रहा है, लिखा हुआ भी है, और MYR 40 डिग्री है, MYR 40 डिग्री है, लिखा हुआ भी है, दिख भी रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो XMY का मान क्या होगा? XMY का मान मतलब ये वैल्यू पूछिए, आप निकाल सकते हैं। कैसे? जब पता है इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम बीच में एक डॉटेड लाइन ड्रॉ कर देते हैं जो कि इन दोनों के पैरेलल ही होती है, क्योंकि हमने ड्रॉ की है, हमने हमारी सहूलियत के लिए क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ड्रॉ की है। तो हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी यहाँ पर, वो लाइन हो गई आपकी ये रही, ठीक है, जिसको नाम मैं दे सकता हूं P Q R S X Y चल रहा है तो इसको नाम दे दिया ए से बी, ठीक है। तो ये ए से बी हमने इसको नाम दे दिया है, ये इस पी क्यू और इस आर एस के समानांतर है। तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि पी क्यू पैरेलल है ए बी के और ए बी भी पैरेलल है आर एस के, मतलब तीनों ही एक दूसरे के समानांतर हो चुकी है। तो आपको तो ये पूरा एंगल निकालना है तो निकाल सकते हैं। देखिएगा सबसे पहले तो ये जो पूरा एंगल है इसको दो भागों में बांट दिया जाए तो ये हो गया पहला भाग और ये हो गया दूसरा भाग, ठीक है। तो जो सेकंड वाला है उसकी वैल्यू तो हम देख सकते हैं सीधी सीधी कि ये कितना हो जाएगा 40 डिग्री। क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये दोनों समानांतर होगी, ये इनकी तिर्यकछेदी रेखा हो गई, तो इसका मतलब Z बन रहा है आपके पास, ये देखिए उल्टा Z बनता हुआ नजर आ रहा है। तो ये दोनों ही कोण आपस में कौन से कोण हो गए, ये दोनों ही कोण हो गए आपके एकांतर कोण, ऑल्टरनेट Angles. तो ये 40 है तो वो भी 40 हो गया। चलिए ठीक है, ऊपर वाले इस एंगल के बारे में बात कर ले तो ये एंगल कितना होगा उसको भी देखते हैं जरा, इसकी वैल्यू निकालते हैं। तो हम देख सकते हैं ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के समानांतर है, ये इनकी तिर्यकछेदी रेखा है, तो ये जो कोण है ये दोनों ही कोण अंतः कोण है, और अंतः कोणों का योगफल कितना होता है 180 डिग्री। तो ये एक तो 135 डिग्री है, तो दूसरा कितना होगा 55 डिग्री होगा, तो ये हो गया आपके 55 डिग्री, क्योंकि दोनों को ऐड करेंगे तो कितना बन जाएगा आपके, सॉरी 55 नहीं, ये हो जाएगा कितना 55 और ये 5 कितना 40, 90 हो जाएगा, तो 55 नहीं 45 करेंगे इसे।
अब ठीक है, ठीक है, क्योंकि 135 है तो 5 40 45 डिग्री, तो ये कितना हो गया 45 डिग्री। तो अब आप देख सकते हैं 45 डिग्री आ गया ऊपर वाला, 40 डिग्री आ गया नीचे वाला। हमें तो ये पूरा ही बताना था, ये वाला जो कि 45 और 40 दोनों के टोटल के बराबर है, तो पूरे का मान जो पूछा है वो आंसर हम कह सकते हैं कि एंगल एक्स एम जो वाई है उसका मान हो जाएगा 45 और 40 कितना 85 डिग्री, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर सी। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, जो कि हमारे इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था। बात करेंगे नए वीडियो में नए चैप्टर की, तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स जरूर कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe digital Tyari.